जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट के बारे में स्टडी करेंगे और उसको पॉलिटिकली देखेंगे कि उसमें टोटल कितनी कंट्रीज़ हैं यूएन के अकॉर्डिंग। तो देखिए, दुनिया में टोटल सात कॉन्टिनेंट हैं, उन्हीं में से एक है नॉर्थ अमेरिका। तो नॉर्थ अमेरिका में यूएन यानी यूनाइटेड नेशंस के अकॉर्डिंग इसमें टोटल तेईस कंट्रीज़ हैं, तेईस कंट्रीज़ इसमें टोटल इसकी मेंबर हैं, जिसमें से कुछ ही कंट्रीज़ इंपॉर्टेंट हैं, बाकी तो सारी आइलैंड नेशन हैं जिनका कोई आप इसमें फुल मैप भी नहीं होगा। ये हमारे गोवा से भी छोटी-छोटी कंट्रीज़ हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे बड़ा कंट्री है यहाँ का कनाडा और ग्रीनलैंड जो कि आता है नॉर्थ अमेरिका में ही, लेकिन ये पॉलिटिकली यूरोप का पार्ट है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रीनलैंड के नीचे डेनमार्क लिखा है, यानी ये टेरिटरी है डेनमार्क की, लेकिन ये ज्योग्राफिकली आता है नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में। फिर कनाडा है, उसके नीचे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिसे अमेरिका भी बोला जाता है, यानी जो अमेरिका है वो नॉर्थ अमेरिका का ही एक सबसे बड़ा कंट्री है। और फिर है मेक्सिको। अच्छा, इन तीनों कंट्रीज़ ने मिलकर एक समझौता किया है जिसे बोलते हैं NAFTA, North America free trade agreement, जिसमें यही तीनों कंट्रीज़ शामिल हैं। फिर इसके बाद चौथी कंट्रीज़ है यहाँ पर ग्वाटेमाला, पांचवी है बेलमोपेन, छठी है एल सल्वाडोर, सातवीं है होंडुरास, आठवीं है निकारागुआ, नौवीं है कोस्टारिका और दसवीं है पनामा। यानी ये दस कंट्रीज़ तो मेन लैंड की कंट्रीज़ हो गई, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा एक साथ ही जुड़ी हुई हैं। और बाकी के तेरह कंट्रीज़ ये आइलैंड नेशन हैं, जिसमें आपको क्यूबा दिख रहा होगा, हाइती दिख रहा होगा और जमाइका दिख रहा होगा। और यहाँ पर एक आपने Bermuda Triangle का नाम सुना होगा, तो ये यहीं पे ये बरमूडा से आपको देख रहे हैं ना, यहाँ पर आपको दिख रहा है ये बरमूडा, ये ऐसे ये ट्रायंगल है Bermuda Triangle, जहाँ पर कोई भी चीज़ अगर जाती है तो वो आज तक वापस नहीं आई है। साइंटिस्ट भी इसका पता नहीं लगा पाए कि ऐसा होता क्यों है। अच्छा, मेक्सिको के बाद जो भी कंट्रीज़ हैं और नॉर्थ साउथ अमेरिका की नॉर्दर्न कंट्रीज़ को कैरेबियन कंट्रीज़ भी कहा जाता है या सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज़ कहा जाता है, और यूएन में ये इसी हिसाब से रजिस्टर्ड हैं। तो देखिए, इसका पानी देखेंगे कि कहाँ कहाँ से टच होता है। सबसे नॉर्थ में है आर्कटिक ओशन यानी आर्कटिक महासागर, इधर है लेब्राडोर सी, आपने लेब्राडोर डॉग की ब्रीड भी सुनी होगी। फिर इधर ये है बेफिन बे, ये हडसन बे, हडसन की खाड़ी, और ये ईस्ट में तो अटलांटिक ओशन है, सरगासो सी है, गल्फ ऑफ मेक्सिको काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, और युकाटन चैनल, और ये कैरेबियन सी, इसी के लिए इन कंट्रीज़ को कैरेबियन कंट्रीज़ कहा जाता है।
बाकी वेस्ट में आपको पैसिफिक ओशन दिख ही रहा होगा, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा महासागर है। अच्छा, आपको यहाँ पर थोड़ा सा लेसर एंटाइल्स भी दिख रहा होगा और इस लेसर एंटाइल को हम लोग एक बड़े मैप में देख सकते हैं। ये देखिए कितने छोटे-छोटे देश हैं, ये ये सभी देश हैं, लेकिन कितनी छोटी-छोटी टेरिटरी रखते हैं। तो नॉर्थ अमेरिका की सबसे बड़ी कंट्री है कनाडा और यहाँ की मेजर करेंसी डॉलर ही है। आप जानते ही हैं कि डॉलर का कितना ज़्यादा योगदान है हमारे वर्ल्ड के ट्रेड में। ये साउथ अमेरिका से सेपरेट होता है इस्थमस ऑफ पनामा, यानी पनामा की इस्थमस से, और एशिया से सेपरेट होता है बेरिंग स्ट्रेट से, यानी बेरिंग जल डमरू मध्य से सेपरेट होता है ये एशिया से। अच्छा, स्ट्रेट क्या होती हैं? स्ट्रेट वो सकरा हिस्सा होती हैं पानी का जो दो वाटर बॉडीज़ को जोड़ती हैं या फिर दो लैंड बॉडीज़ को कनेक्ट करती हैं। तो इम्पॉर्टेंटली नॉर्थ अमेरिका में दस कंट्रीज़ जो कि मेन लैंड में हैं, बाकी तेरह कंट्रीज़ जो कि आइलैंड नेशन के हिसाब से हैं। तो इन दस कंट्रीज़ में बहुत ही छोटी-छोटी कंट्रीज़ हैं जिन्हें मैप पर ईजिली दिखाया नहीं जा सकता है, इसलिए हम लोग सिर्फ मेन लैंड की कंट्रीज़ को ही पढ़ते हैं। और आपने वेस्ट इंडीज़ का नाम भी सुना होगा, तो ये सब इन्हीं कंट्रीज़ को के ग्रुप को वेस्ट इंडीज़ भी कहा जाता है। इन्हीं में central Asian, central American countries हैं, कैरेबियन कंट्रीज़ हैं और वेस्ट इंडीज़ कंट्रीज़ यहीं पे सब लाई करती हैं। अच्छा, यहाँ पर ग्रेट लेक्स भी पाई जाती हैं, ये आपको झीलें दिख रही होंगी। इन पाँच ग्रेट, इन पाँचों लेक्स झीलों को ग्रेट लेक्स कहा जाता है क्योंकि ये एक साथ एक ही लोकेशन पे हैं, जिसमें आपको सुपीरियर दिख रही होगी, मिशिगन दिख रही होगी, ह्यूरॉन, ईयरी और ओंटारियो, ये पाँचों लेक्स ग्रेट लेक्स का फॉर्मेशन करती हैं। अच्छा, यहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी पास होती है, जो कि सिर्फ दो कंट्रीज से पास होती है, एक तो मेक्सिको और दूसरी है बहामास। तो ये था नॉर्थ अमेरिका का पॉलिटिकल मैप। हम लोग नॉर्थ अमेरिका का फिजिकल मैप भी जल्दी ही स्टडी करेंगे, तो वो नेक्स्ट वीडियो में आएगा। उसमें हम लोग उसकी माउंटेन्स, लेक्स, रिवर्स जो कि इंपॉर्टेंट होंगी और भी सारे फिजिकल फीचर्स देखेंगे और सबसे हाईएस्ट, लार्जेस्ट, स्मॉलेस्ट पॉइंट को भी देखेंगे कि कौन सा कहाँ कहाँ पे सिचुएटेड है।